पर पहली बार आमिर खान महमान के तौर पर नज़र आने वाले हैं कुछ दिनों पहले निट्फिक्स पर शुरू हुए कपल के शो दा ग्रेट इंडियन कपल शो से आमिर खान के एपिसोड का प्रोमो रिलीस किया गया था प्रोमो बेहद ही मज़ेदार था और आमिर खान कप बाते करते हुए भी नजराय थे इस प्रोमो को देखर ये कहा जा सकता है कि आज दोनों की गेमिस्ट्री आपको हसने पर मजबूर कर देने वाली है नेट्फिक्स ने अपने यूट्यूब के साथ साथ तमाम सोशल मेडिया प्लाटफॉम पर आमिर खान वाले से एपिसोड का एक मिनट 29 सेकिंड का प्रोमो जारी किया था शोकेस छोटे से हिस्से को देख कर ही साफ पता चल गया कि पूरा शोब बेहत ही धमाकेदार होने वाला है खासतोर से जब आमिर ने अवार्ट शोज पर चुपी तोड़ी उसके बाद से ये प्रोमो टॉक आफ दा टाउन बन गया प्रोमो की बात करें तो शुरवात में कपिल शर्मा एक टॉली में कई अवार्ट शो लेकर आते दिखाई देते हैं वो कहते हैं कि ये सारे अवार्ट एक ही आदमी के हैं फिर वो आमिर खान को पेश करते हैं इस दौरान का फिल्चप कहते हैं कि हमें अमीद नहीं थी कि आप हमारे शोपर आएंगे तो सुनिल ग्रोबर के साथ आमिर खान कहते हैं कि पंदरा सो रुपे दो हम लोग आ जाते हैं पर बच्चों ने जीन्स में जाने को बोला आमिल इस दोरान अपनी फलाफ फिलमों की भी भी बात करते दिखाई डेते हैं इस पर कपल केहते हैं कि आपकी जो फिल्मे नहीं भी चलती है वो भी इतना जादा बिसनस कर जाती है इसके बाद शुरू होता है असली मुद्धा यानि की अवार्ड फंक्शन कार्ट प्रॉपिक दरसल इस दौरान अर्चना पूरन सिंग आमिर खान से सवाल करती है कि तुम आवार्ड लेने क्यों नहीं जाते इस पर आमिर खान हसते कोई जबाब देते हैं कि वक्त बहुत कीमती है उसका जही इस्तमाल करना चाहिए बस आमिर खान के इतना कहते ही लोगों में बवाल मच गया और एक बाब फिर से अवार्ड शोस की किरकिरी होने लग गई आमिर खान के जबाब सुनकर जहां कई लोग उनकी तारीफ करते नजर आ रहे हैं तो कई ऐसे हैं जो इन शोस की धजिया उड़ा रहे हैं अब लोगों का आमिर खान के स्टेट्मेंट पर क्या कुछ कहना है कॉमेंट बॉक्स में बताना हमें ये बिल्कुल भी न भूलिएगा बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूज्स, गॉसिप, फिल्म रिव्यूज, सॉंग रिव्यूज के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफोमेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं